नमस्ते योगीज, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका योगा स्टेशन के आज के अभ्यास में. आज हम योग करेंगे फेफडों की शुद्धी करने के लिए ताकि वो अपनी पूरी शमता के साथ काम कर सके. यानि कि आज का सेशन लंग कैपिसिटी बढ़ाने और उनको डीटॉक्स करने के लिए है. आज का वीडियो बच्चों, व्यसकों, बुजूर्गों और स्पेशली स्मोकर्स यानि की धूम्रपान करने वाले लोगों के लिए बहुत ही लापकारी है. इसलिए मैं आशा करती हूँ कि आप ये वीडियो जादा से जादा लोगों तक जाएंगे. हम सब जानते हैं कि जिस तरीके के प्रदूशत वातावरंड में हम रहे रहे हैं, उसके कारण हमारे फेफलो पर अनावश्यक दवाब पड़ता है, जिसका दुश्प्रभाव हमें अपनी सोसाइटी में दिखने भी लगा है. अस्थमा, ब्रॉंकाइटिस, टी हमारे लंग्स होते हैं, उसका काम होता है हमारे शरीर तक भरपूर मातरा में ऑक्सीजन पहुंचाना. योग में हम इस ऑक्सीजन को प्राण कहते हैं और हम सब जानते हैं कि प्राण के कारण ही हम जीवित हैं. और ये हमें बताता है कि हमारे शरीर में लंग्स का कितना बड जो भी दुश्प्रभाव हमारे वातावरण, प्रदूशन और स्मोकिंग से पढ़ता है, कम से कम हमारे फेफडों को 10 साल लग जाते हैं उसको शुद्ध करने में, लेकिन अगर आप नियमित तौर पर योग करते हैं और अपनी डाइट में एंटी इंफ्लिमेटरी फूड्स इंक्ल्यूड करते हैं, तो ये जो प्रॉसेस है वो तेजी से हो सकता है, मेरे दूसरे चैनल योगी सत्प, जिसको अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजे, वहाँ पर मैं डाइट और लाइस्टाइल से जुड़ी वीडियो डालती वहाँ पर मैंने लंग्स को कैसे डिटॉक्स करते हैं, डाइट में क्या-क्या ले सकते हैं अपने लंग्स के लिए, उसके बारे में विस्तरत रूप से बात की है, तो जरूर उस वीडियो को जाके चेक करें, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूँगी, उपर भी आपको दिखाई दे जाएगा, तो जरूर आपको देखे हैं, योग शुरू करने से पहले मैं आपको एक आइडिया दे देती हूँ कि हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, यानि कि श्वशन प्रणाली में कौन-कौन से अंग मौजूद हैं, हमारे शरीर में दो फेफडे होते दोनों लंग्स मिला करके वजन कम से कम एक व्यस्क में डेड़ किलो तक होता है, ये जो लंग्स हैं, ये मौजूद होते हैं थोरसिक केविटी में, जो हमारे पूरे चेस्ट एरिया में मौजूद होती है, हमारी श्वसन प्रणाली शुरू होती है, एक पाईप जैसी सरनक सरनक्षना से जिसको कहा जाता है ट्रैकिया, ये हमारी चाती में मौजूद होती है, फिर ये पाईप दो छोटे पाईप में बढ़ जाता है, जिसको कहा जाता है ब्रॉंकाई, अब ये जो पाईप हैं, एक एक लंग्स में जाके जोड़ जाते हैं, वहां से फिर ये छोट महत्वपूर्ण काम होता है वो ये कि हमारे रक्त में से जो भी टॉक्सिंस होते हैं जैसे कि CO2, Carbon Dioxide उसको ले लेना और वापस रक्त में oxygen, प्राण को छोड़ देना अब हमारे alveoli की health का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है कि हमारे lungs किस तरीके से काम करेंगे मैं एक आपको general idea देती हूँ कि पूरे शरीर में 300 से 500 million alveolize होते हैं क्योंकि यह जितने जादा होंगे उतना जादा surface area होगा उतना ही गैस का exchange अच्छे से होगा तो इनकी health सबसे जादा महत्वपूर्ण है चलिए अब जानते हैं कि योग करने से हमारे फेफ़डो को किस तरीके का फाइदा पहुंचता है सबसे पहला फाइदा जो भी मैंने आपको बताया ही था कि हमारे जो कोशिकाएं होती हैं सेल्ड होती हैं उसमें oxygen की मातरा अच्छी होने से वो अच्छे से काम करती हैं योग करने से हमारे शरीर का प्राण बढ़ता है दूसरा जो हमारी gas का absorption मैंने आपको बताया था वो बहुत जादा अच्छे से होता है जिसके कारन शरीर में जितनी जादा oxygen चाहिए होती है उतनी आपको मिलती है योग thoracic cavity जिसको वक्ष गोहा कहा जाता है इसमें हमारे lungs मौजूद होते हैं उसकी मासपेशियों को tone और स्वस्त रखता है जिसका काम हमारे breathing mechanism जब हम सांस अंदर बाहर करते हैं उसमें होता है इसके साथ ये हमारे diaphragm की मजबूती के लिए बहुत अच्छा है diaphragm एक मासपेशी है जो गुम्बत के आकार की होती है और हमारे फेफडों के नीचे पाई जाती है जब हम सांस अंदर बाहर करते हैं उसको अच्छे से करने के लिए diaphragm का फैलना और सुकुरना बहुत ज़ादा जरूरी है तो उस muscle की toning योग से होती है योग करने से bronchi में संकुचन यानी की contraction होता है जिससे विशेले प्रदार्थ, बलगम, बैक्टीरिया दीरे-दीरे बाहर निकलने लगते हैं इसके अलावा हमारे फेफडों में जो भी अतिरिक तरल प्रदार्थ होता है कोई भी fluid जमा होता है, congestion होती है वो भी नियमित योग करने से धीरे-धीरे कम होने लगती है अब आपको मैं कुछ नियम बता देती हूँ इसको करने के सिंपल है, आपको हमेशा इसको खाली पेट करना है आपके पास समय है तो इसको रोजाना करे नहीं तो हफते में चार बार जरूर करे कोशिश करें कि इसको मौनिंग में करें नहीं तो इवनिंग में भी आप इसको कर सकते हैं जिन लोगों को कंजेशन होता है, नाग जाम रहती है वो स्टीम लेने के बाद इसको शुरू करें जब ये अभ्यास आपका खतम हो जाए उसके बाद आपको 20 मिनट रुकना है फिर आपको ग्रीन टी लेनी है शुरू करते हैं इस तरीके से सुखासन में आपको बैठ जाना है नहीं बैठ सकते हैं तो कुर्सी पर, सोफे, जहां पर भी आप अराम से बैठ सकते हैं, बैठ जाएं अगर आपकी कमर में दर्द होता है तो आप दीवाल का या फिर बिस्तर का सहारा लेकर के भी बैठ सकते हैं अपने दोनों हातों को आपस में जोड देंगे आखे बंद करेंगे, चहरे पे एक स्माइल और एक लंबी घहरी सांस लेंगे सांस अंदर और धीरे-धीरे बाहर दोनों हात आजाएंगे नीचे सबसे पहले हम पांच बार सांस लेंगे सांस जो अंदर लेंगे वो पांच के काउंट पर लेंगे और जो सांस छोडेंगे वो दस के काउंट पर यानि कि 1-2, 1-2 का रेशो रहेगा जो सांस बाहर छोड़ेंगे जिसको रेचक कहा जाता है वो लंबा रहेगा इससे क्या होगा आपके फेफडे पूरी तरीके से खाली होंगे फिर हम सांस को अंदर भरेंगे ठीक है इसमें आपको क्या करना है जब सांस बाहर छोड़ेंगे तो वो मुह से छोड़ेंगे और ज तीन, चार, पांच, अब बाहर छोड़िए, यह जैसे हमने एक बार किया, स्क्रीन पर मैं टाइमर भी दे देती हूं, तो इसमें देखके आपको पांच बार करना है, चलिए फिर से शुरू करते हैं, सास अंदर, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब मुझे बाहर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, थोड़ा सा रुखिए, फिर से करेंगे, सास अंदर, बाहर, चौथी बार, सास अंदर, पांच तक काउन, बाहर, सेम चीज आखरी बार, नाक से सास अंदर, बाहर, आखे, खोल दीजे, अब हम करते हैं, डाइफ्राम ब्रीधिंग, इसको बैली ब्रीधिंग भी कहा जाता है, अब्डॉमिनल ब्रीधिंग भी कहा जाता है, यह सही तरीका है, सास लेने का, इसको कैसे करना है, वो हम सीखेंगे, सबसे पहली चीज, जब आप सास अंदर करते हैं, तब आपका शरीर फैलता है, यानि कि पेट बाहर आता है, जब आप सास को बाहर छोड़ते हैं, क्योंकि शरीर से पूरा गैस बाहर निकल जाता है, तो पेट अंदर जाना चाहिए, चलिए, शुरू करते हैं, इस तरीके से हाथ को अपने बैली पर रखेंगे, आखें बंद करेंगे, बहुत दिहान से सास को अंदर लेते जाना है, अंदर लेते जा रहा है और पेट को बाहर फुलाते जाएंगे, अगर आपका पेट नहीं फूल रहा है, तो उसे जान बू पूरा फुलाईए, पूरा फुलाईए, और सास बाहर, छोड़िये, पेट को अंदर खीचे, अंदर खीचे, पूरा सास बाहर, पूरा सास बाहर, वेरी नाइस, अब एक बार रिलाक्स कर लीजे, चलिए, फिर से करते हैं सास अंदर, चैस को नहीं फूलाईएगा, पेट पे पूरा ध्यान दीजे, पेट फूलाईए, सास छोड़िये, पेट अंदर कीचे, तीसरी बार सास अंदर, पूरा पेट फूलाईए, और सास बाहर, फिर से सास अंदर, सास बाहर, दीरे दीरे कीजे, सास अंदर, और सास बाहर, सास अंदर, इससे आपका जो डाइफ्राम है, वो मजबूत होगा, और सास बाहर, सास अंदर, और बाहर, सास अंदर, वेरी गुड़, पूरा पेट फूलाईए, सास छोड़िये, पेट को अंदर कीजे, हाथ अटाके, नॉमल एक लंबा गहरा सास लीजे, और छोड़िये, ये बैली ब्रीधिंग आप लेट करके भी कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलिए, अब हम लगाएंगे आंतरिक कुम्बग, इसको अंतर कुम्बग भी कहा जाता है, अंग्रेजी में कहा जाता है, ब्रेथ रेटेंशन, इसमें जो हम प्राण लेते हैं, उसको अपने शरीर में थोड़ी देर के लिए रोकते हैं, ताकि अराम से जो मैं आपको बोल रही थी, गैस एक्चेंज वो हो सके, फिर उसके बाद हम दीरे से सांस को नाग से ही बाहर छोड़ देंगे, पांच बार करेंगे, 10 सेकिंड का कुमभक लगाएंगे, बैली ब्रीधिंग ही करना है, जैसे अभी हमने किया था, सेम उसी तरीके से, हाथ को पेट पर रख लीजेगा, मैं स्क्रीट पर काउंट डाउं भी दे दूँगी, और आप देखते भी रहे हैं, या आप मन में भी काउंट कर सकते हैं, चलिए, सांस अंदर भरिए, पेट पूरा बहार आएगा, अंदर कीजिए धीरे धीरे, पेट फूलाईए अच्छे से, अब लगाएंगे कुम्बक, एक, दो, तीन, चार, पांच, रोक के रखिए अच्छे से, साथ, आठ, नौ, दस, अब धीरे से सांस को छोड़ दीजे बाहर, चलिए, दूसरी बार करते हैं, सांस अंदर, पूरा पेट फूलाईए, नौ, होल्ड, सांस बाहर, तीसी बार कर लेंगे, सांस अंदर, सांस अंदर करते हैं, पूरा पेट फूलाईए, रोकिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, सांस बाहर, चोथी बार करते हैं, सांस अंदर, होल्ड, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, सांस बाहर, पूरा सांस बाहर कीजे, आखी बार कर लेते हैं, सांस अंदर, होल्ड, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, सांस बाहर, अच्छे से, पूरा सांस बाहर निकलने के बाद, आपके लंग्स खाली हो जाएंगे, उसके बाद आपको होल्ड करना है, ठीके, तो, हाथ रखेंगे, सांस अंदर लीजे, ये भी पांच बार रिपीट करेंगे, दस सेकिंड का ही आपको कुम्भक लगाना है, सांस अंदर लीजे, पूरा भरिये, पेट बाहर आएगा, और दीरे-दीरे नाक से ही छोड़िए, छोड़िए, अब होल्ड कीजे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आण, नौ, दस, सांस फिर से आपको अंदर लेनी है, पूरा छोड़ दीजे, पूरा खाली करिए लंग्स को, होल्ड, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आण, नौ, दस, सांस अंदर, छोड़ दीजे, तीसरा शुरू करते हैं, सांस अंदर, पेट बाहर, सांस छोड़ेंगे, पेट अंदर आएगा, पूरी-पूरी सांस खाली कीजे, खोल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, फिर से शुरू करते हैं, सांस अंदर, पूरा सांस बाहर, पूरे फेट खाली कीजे, एकदम सांस बाहर, अब रुकोल करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, सांस अंदर, आख्री बार कर लेते हैं, सांस अंदर, सांस बाहर, होल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, वेरी गुड, सांस अंदर, और सांस बाहर, पहले हमने लगाया अंतर कुम्बक, हमने फिर लगाया बाहर कुम्बक, अब हम क्या करेंगे, दोनों साथ में लगाएंगे, पांच बार, 10 सेकंड का ही होल लगेगा, लेकिन एक सांस में दोनों लगेंगे, मैं आपको बताती हूँ कैसे, सबसे पहले आपको सांस लेना है, होल करना है, 10 सेकंड के लिए फिर सांस बाहर छोड़ देनी है पूरी जब सांस निकल जाएगी फिर बाहर कुम्बक लगा लेंगे 10 सेकंड के लिए इस तरीके से हम साइकल में करते चले जाएंगे मैं टाइमर स्क्रीन पे देते जाओंगे आप उसको उसी तरीके से फॉलो करते जाएगा चलिए सांस अंदर भरिए हाथ इस तरीके से पेट पर ही रहने दीजे सांस पूरा अंदर पूरा अंदर hold एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस छोड़िये, पूरा बहार निकालिये सांस, एक्जेल, एक्जेल, होल एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस सांस अंदर पूरा पेट बहार आएगा, अच्छे से सांस लीजेगा अब होल कीजे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस पूरा सांस बहार छोड़िये, नाक से ही, पूरा सोड़िये, सांस एकदम बहार रोकिये, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस सांस अंदर तीसरी बार कर रहे हैं, पूरा सांस लीजे, अंदर तक भरिये हुल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस सांस बाहर पूरे फेफडे खाली कीजे, एकदम सांस बाहर पेट अंदर जाएगा, हुल एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस फिर से सांस भरिये अंदर, हुल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस पूरा सांस छोड़िये, बाहर निकालिये, पेट अंदर, हुल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस आखरी बार करेंगे, सांस अंदर, सांस अंदर, पेट फुलाईए, हुल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस सांस बाहर, पूरा सांस बाहर, पेट अंदर, हुल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस सांस अंदर ले लिजे, आँख खुल दीजे, सांस बाहर अब हम करेंगे भस्ते का प्रहनाय, अगर आपको डीटेल में सीखना है, तो ओपर link दे देती हूं, उसमें मैंने अच्छे से बताया है, लेकिन मैं आपको समझा देती हूं, इसमें जो सांस अंदर और बाहर होती वो जोर के साथ होती है, फोर्स के साथ होती है, तो हम हाथ को ऊपर ले जाते हैं, सांस भरते हुए, और छोड़ते हैं, तो हाथ को नीचे लेके आते हैं, यह जो हाथ का हम मुवमेंट करते हैं, सिर्फ इसका काम होता है, हमारे जो फोर्स की मैं बात कर रही हूं, उसको अच् सेट करने है चलिए आपको कमर गर्दन सीधी रखनी है नीचे बैठना है या कुर्सी पर जैसे भी आपको ठीक लगे लेकिन आपकी जो पीठ है वो पूरी सीधी रहने चाहिए दोनों हातों के इस तरीके से रख लीजेगा सास अंदर लीजे सास छोड़िए इस तरीके से ठी चलिए शुरू करते हैं हात आजाएगा नीचे स्पीड आपको इतनी ही रखनी है अगर आप बेगिनर है और अगर आप करते हैं तो इससे तेज करेंगे मैं आपको बेगिनर स्टेज कहीं बता रहे हूं दोनों हातों को सामने लीजे इस तरीके से आके बंद करते हैं हात आजाएगा नीचे नॉर्मल ब्रीधिंग करें चलिए आखरी करते हैं इसमें हातों को फिर से सामने लेके आएंगे हात ले जाएंगे नीचे नॉर्मल ब्रीधिंग आखर में हम करेंगे कपाल भाती क्रिया भस्तिका और कपाल भाती में सिर्फ एक ही अंतर होता है भस्तिका में सांस अंदर और बाहर दोनों फोर्स फुली की जाती हैं कपाल भाती में सांस जब छोड़ते हैं एक्जिलेशन होता है सिर्फ उसमें जोर लगता है लेकिन हर सांस में आपको सांस अंदर जरूर करना है बहुत से लोगों को लगता है कि कपाल भाती एक बार सांस अंदर करते हैं फिर जटकच देते रहते हैं, ऐसा नहीं है, आपको जो सांस अंदर लेनी है, वो इतनी धीमी or इतनी इनक्टिव होती है, इतनी पैसिव होती है, कि वो आपको पता नहीं लगनी चाहिए, लेकिन आप लेंगे शरूर, मैं आपको एक तरीका बथाती हम सेποार कैसे पूर्णा ह है फिर से सांस अंदर ऐसे तो अब इसको फास कैसे करेंगे लेकिन मैं सांस अंदर ले रहे हूं यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है अगर आप इसको ध्यान में रखेंगे तो आपका कपाल भाती उतना ही अच्छा होगा जब आप यह नहीं करते हैं तो आप ठते हैं आपकी एक डीटेल वीडियो है लिंक दे दे रहे हूं आप सीखे उसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए अभी हम साथ में तीन सेट लगाते हैं दोनों हातों को आप इस तरीके से चिन मुद्रा में रखेंगे एक हात आप चाहें तो पेट पे रख ले सांस अंदर कि दीरे से आता जाएगा वापस दूसरा सेट लगाते हैं हाथ रख लेंगे आखें बंद कि रहे हैं सांस अंदर दीर अचे आता जाएगा वापस आख्री सेट सांस अंदर कि दीरे से आता जाएगा वापस आख्री सेट सांस अंदर धीरे से हाथ वापस आखे खोल दीजे यहाँ पर हमारा यह अभ्यास खतम होता है इसके बाद अगर आपको थकावट लग रही है तो आप 10 मिनट के लिए शवासन में लेट जाए फिर 20 मिनट बाद आप ग्रीन टी ले लीजेगा आशा करती हूँगी आज का जो सेशन है आपको अच्छा लगा हो अगर कोई सवाल है, कंफ्यूजन है तो कॉमेंट बॉक्स में मुझसे पूछेगा फिर किसी और टॉपिक के साथ आपको दुबारा मिलने आऊंगी तब तक के लिए नमस्ते